के गाइस और गुड मॉर्णिंग सभी को आज का दीन हम सभी के लिए काफी जरूरी है काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि आज सुप्रिंग कोड का फैसला आने वाला री एक्जाम को लेकर है ईरह सुबबर काइसे सुब्ह कर डाइम और सुबह मैं ने देखा कि एंटे ने इस ब्यान जारि के है एंटे ल לא पर साफोलएगन्ून पर दोवन जो जो है भाई हम लोग जारी करने वाल है हो भी जल्दी तो यार एक चीज यह समझे में नहीं आ रही कि अब यहां पर सुप्रिंग कोर्ट के सामने हैं एंटी है क्योंकि एंटी का यह बयान मुझे लगता है सही नहीं है बिल्कुल गलत यह बयान दिया है क्योंकि क्योंकि यहां पर सबसे बड़ी बात है यहां सुप्रिंग कोर्ट का फेसला है और काफी लोग करीफ 75 तक यहां पर लोग चाहते है कि जो nggak आ है क्योंकि रीजल्ट वह जारी किया जाए क्युक्त न्टे जादा दूबाराँ एक्जाम हो इसलिए उनों नतैंट जाता है कि बारह थारिक सुबें साथ बज自已 इनों ने अपना बयान अब यार एक प्रोइंट ये भी कि सुनवाई कहीं एसे नियुकि पॉस्फोंड हो जाए अगर आगे पॉस्फोंड हो जाती है तो कहीं ना कहीं स्टुटेंट के बड़ी प्रोब्लम हो जाएगे बड़ एक चीज है यार एंट को थोरा समझना चाहिए थोरा सपोर्ड करना चाहिए स्टुटेंट को कि हा यार मेभी चलो ठीक है सुप्रिंग जो भी फेसला होगा उसको हम लोग मानेंगे मुझे लगता है कि लोगों ने जो किया हो सही किया एंट किसी के नहीं सुनता है और जैसे ही आज कोई अपडेट आएगा आपको में ले आऊंगा तो अभी के लिए फिल्टरफों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और थैंक यू सो मुझ पूर वोचिंग इस वीडियो है यह थोडेटीपية टीए पे-टैक कर अपक्राइब कर दीजें लेहिए थीए ईंट कर दीएगे लेहिएंट को सुनता ने जाया वकितर दी बाता है देखके लेहिए पहला टोल मुझ जाया वकितर डिजए यू से लेहिए अधर कर दोल मुझ बाता हैं आदा हैं